नमस्कार दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो, दोस्तों, आज हम बात करेंगे अबाउट geothermal energy MCQs के बारे में। सो, दोस्तों, अभी यहाँ पे मैं सभी एमसीक्यूज के बारे में एक पीडीएफ मटेरियल आप सबको प्रोवाइड करने वाला हूँ। Renewable Energy Engineering के सभी चैप्टर्स की एमसीक्यू मटेरियल पीडीएफ मेरे वीडियो की एंड में मिल जाएगी, सो वो आप वहां से कलेक्ट कर लेना। सो, यहाँ पे दोस्तों, इसको शुरू करने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे Basic Principle यानी कि geothermal energy कैसे प्रोड्यूस होती है वो फटाफट से जान लेते हैं। सो, बहुत ही आसान भाषा में geothermal energy को हम बोलते हैं that it is the heat from within the earth. यहाँ पे अर्थ में से जो हमको हीट मिलती है उसको हम बोलते हैं geothermal energy. अभी थोड़ा डिटेल में उसको एनालाइज करें तो यहाँ पे मैंने Basic Principle के लिए एक ब्लॉक डायग्राम डेवलप किया हुआ है। सो, यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं, सॉइल में से स्टीम और से हॉट वाटर को निकालते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं और वो हॉट वाटर हम डालते हैं स्टीम सेपरेटर में। स्टीम सेपरेटर में वाटर अलग हो जाएगा एंड स्टीम अलग कर दी जाएगी और वो स्टीम को हम एडमिट करते हैं टरबाइन में और वहां पे वो स्टीम ड्राइव करती है टरबाइन को और डेवलप करती है मैकेनिकल पावर। अभी वो मैकेनिकल पावर को हम कन्वर्ट करते हैं in the form of electricity by with the help of the electric generator. So यहाँ पे हमने इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की है with the help of the geothermal energy. So दोस्तों, this is Nimesh Vaghela, welcome to my YouTube channel. So यहाँ पे मैंने डिफरेंट टॉपिक्स मेंशन किए हुए हैं और ये टॉपिक्स के बारे में एमसीक्यूज, उसके ऑप्शंस, उसके आंसर एंड एक्सप्लेनेशंस मैंने पीडीएफ के लिंक में आपको देने वाला हूं मेरे वीडियो की एंड में। सो फर्स्ट टॉपिक यहाँ पे है इंट्रोडक्शन। geothermal energy कैसे प्रोड्यूस होती है, कौन से कौन से पैरामीटर उसके अंदर एनकाउंटर होते हैं, सो वो यहाँ पे बात की है। Topic number two, vapour and liquid dominated system. So यहाँ पे ड्राई स्टीम होती है, वेट स्टीम होती है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे साइकिल में चेंजेस आते हैं for the production of geothermal energy. So यहाँ पे मैंने उसके रिलेटेड भी एमसीक्यूज डाले हुए हैं। And at the last third topic, problems with geothermal conversion. कौन से कौन से प्रॉब्लम्स एनकाउंटर होते हैं जब भी हम प्रोड्यूस करते हैं GeothermalEnergy. सो उसके बहुत ही अच्छे एमसीक्यूज मैंने मेरी पीडीएफ में प्रोवाइड किए हुए हैं। सो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना है फ्रेंड्स, स्टे ट्यून्ड।
सो दोस्तों, आपकी मोबाइल स्क्रीन के सामने अभी यहाँ पे पीडीएफ मटेरियल अवेलेबल है for the geothermal energy M C Qs. So दोस्तों, इसको शुरू करने से पहले आपको यहाँ पे basic principle of geothermal energy मालूम होना चाहिए, तो वो मैंने मेरे वीडियो की स्टार्टिंग में एक्सप्लेन कर दिया है। Okay friends, so let's start. So यहाँ पे मैंने डिफरेंट टॉपिक्स और उसके regarding different M C Qs with answers and explanations भी दिया हुआ है, ताकि आपको एमसीक्यूज़ प्रॉपरली लर्न कर सके और यहाँ पे रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, देखते हैं first M C Qs. Process of producing energy by utilizing heat trapped inside the earth surface is called dash. So यहाँ पे चार ऑप्शन है, आंसर आएगा यहाँ पे बी और उसका यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है that process of producing energy by utilizing heat trapped inside the earth surface is called geothermal energy and energy present as heat in the earth's crust. The more readily accessible heat in the upper most or the crust constitutes potentially useful and almost inexhaustible source of energy. So यहाँ पे रीज़न भी दिया हुआ है ताकि आपको यहाँ पे एमसीक्यूज़ को रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है और कंसेप्चुअली आप लर्न कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे बहुत सारे एमसीक्यूज़ डाले हुए हैं। यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक है हमारा vapour liquid dominated system. So यहाँ पे उसके रिगार्डिंग बहुत ही सारे अच्छे एमसीक्यूज़ मैंने यहाँ पे सेट किए हुए हुए हैं विथ आंसर्स एंड एक्सप्लेनेशंस। उसके बाद है यहाँ पे टॉपिक आएगा problems associated with the geothermal conversion. So उसी के लिए भी बहुत सारे एमसीक्यूज़ मैंने यहाँ पे सेट किए हुए हैं, प्रॉपरली लर्न कर सकते हो विथ कंसेप्चुअली लर्निंग। एंड यहाँ पे आपको इस पीडीएफ मटेरियल की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वहाँ से आपको वो डाउनलोड करके फ्रेंड्स आपके फ्रेंड्स ग्रुप्स में शेयर करना है for helping them. Alright friends,
सो, दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको तरीका बता दिया है कि कैसे आप अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकते हो, कैसे आप G T U M C Qs की प्रिपरेशन कर सकते हो। यहाँ पे रट्टा मारने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। रट्टा मारे बिना अपने कंसेप्ट क्लियर रखें और आप इजीली और क्विकली G T U के एमसीक्यूज सॉल्व कर सकते हैं। सो, दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे मेरे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहाँ पे मैंने एक लिंक प्रोवाइड की है। सो, वो लिंक को ओपन करके आपको पीडीएफ मटेरियल डाउनलोड करना है और वो डाउनलोड करके मटेरियल आपको अपने फ्रेंड्स, नेटवर्क्स या ग्रुप्स में शेयर करना है और उनके भी हेल्प करनी है। ऑलराइट फ्रेंड्स, सो दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियो से कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली हो या कुछ अच्छा हेल्पफुल रहा हो तो तुरंत एक लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, मेरी फैमिली में नए हो तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी फैमिली में आ जाइए। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friends stay safe, stay fit, stay healthy. Bye friends.